भारत सहित पूरी दुनिया में Corona अपना कहर बरपा रहा है। भारत में लगातार नए मामले और मौतों की दहशत फैली हुई है। Corona की इस दूसरी लहर में सबसे बड़ा खतरा बच्चों के लिए है। माता पिता को अपनी आँखों के तारों की सलामती की चिंता सता रही है। हर घर में बच्चों को संक्रमण से बचाने के जतन हो रहे हैं, परंतु अब एक राहत भरी खबर आई है। जल्द ही बच्चों को Corona से बचाने के लिए वैक्सीन आने वाली है। जर्मनी की दवा कंपनी ने दावा किया है कि जून में वो बच्चों के लिए विशेष वैक्सीन लॉन्च कर देगी। आइए आपको बताते हैं इस वैक्सीन से जुड़ी हर एक बात। भारत में Corona की दूसरी लहर बहुत ज़्यादा घातक साबित हो रही है। हर रोज़ संक्रमण के नए मामलों का रिकॉर्ड टूट रहा है। मौतों की संख्या में भी बहुत बड़ा इजाफा हुआ है। स्थिति इतनी भयावह है कि बीमारों को इलाज तक मुहैया नहीं हो पा रहा। Corona मरीजों के लिए बेड और oxygen का संकट है। बेरहम वायरस हर उम्र के लोगों को शिकार बना रहा है, परंतु वयस्कों के लिए वैक्सीन बन चुकी है। भारत में 18 वर्ष से अधिक आयु वालों के लिए वैक्सीनेशन की शुरुआत भी हो चुकी है, जिससे उनके लिए संक्रमण का खतरा कम होगा, परंतु अब तक बच्चों के लिए कोई वैक्सीन उपलब्ध नहीं है। यही वजह है कि बच्चों की वैक्सीन आने की खबर से लोगों को बड़ी उम्मीद जागी है। दुनिया की करीब आधा दर्जन से अधिक कंपनियाँ बच्चों के लिए Corona virus से बचाव का टीका बाजार में उतारने की होड़ में जुटी हुई हैं। अमेरिकी कंपनी Maderna 12 से 17 साल तक के बच्चों पर अध्ययन कर रही है। कंपनी अब तक सकारात्मक संकेत सामने आने की बात कह रही है। AstraZeneca भी बीते मार्च में ब्रिटेन में 6 से 17 साल तक के बच्चों पर अपनी वैक्सीन का ट्रायल शुरू कर चुकी है।
Johnson and Johnson company भी इसकी तैयारी में है। दूसरी तरफ़ चीन की कंपनी Sinovec ने वैक्सीन बनाने का दावा किया है। Sinovec ने हाल ही में कहा था कि उसकी वैक्सीन तीन साल तक की उम्र के बच्चों के लिए सुरक्षित होगी। इसका डाटा भी वो अपने देश की अथॉरिटी को दे चुकी है। परंतु वैक्सीन लॉन्च करने का दावा अमेरिकी कंपनी Pfizer और उसकी सहयोगी कंपनी BioNtech ने किया है। अमेरिकी कंपनी Pfizer और उसकी सहयोगी जर्मन कंपनी BioNtech का दावा है कि वो जून में यूरोप में बच्चों के लिए टीका लॉन्च करेगी। ये टीका 12 से 15 साल के बच्चों को लगाया जा सकेगा। इससे पहले दोनों कंपनियों ने बीते मार्च में दावा किया था कि उसकी वैक्सीन 12 साल से अधिक उम्र वाले बच्चों के लिए पूरी तरह सुरक्षित साबित हो रही है। दरअसल कंपनी ने 12 से 15 साल तक की आयु वाले 2260 अमेरिकी बच्चों पर वैक्सीन का परीक्षण किया है। कंपनी का कहना है कि बच्चों के लिए बनाया गया टीका वयस्कों की तरह ही संक्रमण का प्रभाव रोकने में कारगर रहेगा। बताया जा रहा है कि Pfizer ने दूसरे फ़ेज़ का ट्रायल भी शुरू कर दिया है। इसमें 5000 बच्चों को शामिल किया जा रहा है। Corona महामारी को हराने के लिए केवल वयस्कों का टीकाकरण ही काफ़ी नहीं है। विशेषज्ञों का कहना है कि जब तक वयस्कों के साथ बच्चों को भी वैक्सीन देकर सुरक्षित नहीं किया जाएगा, तब तक Corona virus से दुनिया जीत हासिल नहीं कर पाएगी। यही वजह है कि वयस्कों के लिए वैक्सीन निर्माण के बाद दुनिया की आधा दर्जन से अधिक कंपनियाँ बच्चों के लिए टीका तैयार करने की कोशिश में जुटी हुई हैं। हर वैक्सीन निर्माता कंपनी जल्द से जल्द बच्चों का टीका बाज़ार में उतारने की कसरत कर रही है। ज़्यादातर कंपनियों का दावा है कि उनके टीके छः माह के बच्चों को भी लगाए जा सकेंगे, परंतु फ़िलहाल जर्मनी की दवा कंपनी BioNtech ने जून में वैक्सीन लॉन्च करने का दावा कर अन्य कंपनियों को पछाड़ दिया है।